नमस्कार दोस्तों, एक लंबे समय बाद आज अपन मैं मुखातिब हो रहा हूँ आपसे। जीवन की आपाधापी में मैं कई बार रेगुलर कनेक्ट नहीं रह पाता, इस वजह से आज इतने टाइम बाद मिलना हुआ है। और ये भी जो मिलन का मौका है, आपसे रूबरू होने का मौका ऑनलाइन, ये भी आप सबके दबाव की वजह से हुआ है। <laughs> मैं तो पिछले चार महीने से प्रयास कर रहा था इस पूरे कार्य के लिए, लेकिन ये सिरे नहीं चढ़ा, सिरे अब चढ़ा है। दिल्ली या तो कलाम अकेडमी के जो हेल्पलाइन नंबर है उनके ऊपर, या प्रत्यक्ष मुझ तक, या तो मैसेज के माध्यम से और या फिर टेलीफोनिक क्वेश्चन और क्वेरीज के माध्यम से डेली ये पूछा जाता है। बीस तीस क्वेरीज डेली आती है कि कलाम अकेडमी की जो Political Science School Lecturer की जयपुर सेंटर की जो टेस्ट सीरीज है वो कब शुरू होगी। और दूसरा एक यक्स पर्सन ये पूछा जा रहा था कि RPSC school, school lecturer political science का जो मैटर है मॉड्यूल बेस्ड, वो कब तक प्रत्येक स्टूडेंट को उपलब्ध हो जाएगा। तो ये सारा मुद्दा है, ये आज से कंप्लीट हो गया है। और आपके सारे जितने भी क्वेश्चन थी, क्वेरीज थी, आपकी जो उम्मीदें थी, आशाएं थी, उन सब का जवाब मैं आज दूंगा आपको। दोस्तों, इकतीस मार्च से 2024 से टास्क बेस्ड टेस्ट सीरीज शुरू हो रही है 1.0, और ये विद मॉड्यूल्स है। आप इनको टास्क बोल दो या मॉड्यूल बोल दो, ये मॉड्यूल बेस्ड भी है और शेड्यूल बेस्ड भी है। और ये उनके लिए है जो आरपीएससी से Political Science से स्कूल लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं। अब इस टेस्ट सीरीज में है क्या, इन मॉड्यूल्स में क्या है, इन सब की चर्चा मैं आपसे करूंगा। फिर आपके जो क्वेश्चन और क्वेरीज हैं उनकी चर्चा करूंगा। एक कॉमन क्वेश्चन है कि कब भर्तियां आ सकती है, एग्जाम कब तक हो सकते हैं, इसकी भी मैं आपसे चर्चा करूंगा। पहले इन सब के ऊपर चर्चाएं कर लें, पहले आपकी तैयारी कैसे होगी उसकी चर्चा करें। एग्जाम तो फिर होंगे जब आपकी तैयारी पूरी होगी। टेस्ट सीरीज 1.0, देखिए हर संडे को आपका टेस्ट होगा जब एक बार शुरू हो जाएगा 31 मार्च को। ये शेड्यूल बेस्ड होगा। शेड्यूल किस प्रकार बना हुआ है मैं आपको एक सिंपल से उदाहरण के माध्यम से बता दूंगा। और ये शेड्यूल है ये आपको ऑनलाइन उपलब्ध हो जाएगा।
ये जितने भी शेड्यूल हैं, ये टोटल आप देखिए कि ये 27 पेपर्स होंगे। 27 पेपर में 20 माइनर पेपर हैं, 5 मेजर पेपर हैं और 2 फुल सिलेबस के पेपर हैं। अब मैं जिसको ये कह रहा था कि वो शेड्यूल क्या है, तो ये जो 20 पेपर होंगे ये किन किन टॉपिक्स के होंगे और वो टॉपिक आप कहां से पढ़ के आएंगे, वो है शेड्यूल के अंदर लिखा हुआ। ये शेड्यूल मैं आपको बता दूं कि ये आपको उपलब्ध कहाँ होगा। ये शेड्यूल आपको कलाम अकेडमी के टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध होगा और ये मैं खुद एक टेलीग्राम चैनल चलाता हूँ, political science with doctor Beniwal. तो आप डॉक्टर बेनीवाल या political science with doctor Beniwal के नाम से अगर आपको टेलीग्राम चैनल सर्च करेंगे तो उसको आप ज्वाइन कर लें। उसके ऊपर ये पूरा 27 पेपर्स का एक पूरा आपको प्रोग्राम मिल जाएगा कि कब किस संडे को क्या करने वाले हैं आप, तो पूरे वीक का आपका प्रोग्राम होगा। और ये प्रोग्राम इस साइंटिफिक नजरिए से तैयार किया गया है कि आप पूरे खुद को बिजी रखते हुए इसको पूरा कर पाएंगे और इसको इस हिसाब से वैज्ञानिक दृष्टि से फैलाया गया है कि आपका कोई भी टॉपिक छूटेगा नहीं और यहां तक कि आपके सब टॉपिक्स भी नहीं छूटेंगे, पेपर्स भी इसी हिसाब से बनाए गए हैं। टोटल क्वेश्चंस 150 आएंगे, क्योंकि अब सिनेरियो चेंज हो गया है सब्जेक्ट का और साइकोलॉजी का। अभी देखिए साइकोलॉजी के बारे में ये कहा जा रहा है कि इसमें जो पैडागोजी है और जो इसमें आईसीटी वाला पार्ट है वो तो पेपर रहेगा सेकंड में, लेकिन साइकोलॉजी वाला पेपर जाएगा पेपर फर्स्ट के अंदर। लेकिन अभी है ना ऐसे कोई ऑथेंटिक वो सूचनाएं तो हमारे पास है नहीं, ये तो भविष्य की प्रस्तावित योजनाएं हैं हमारे पास। तो हमने एक बार पुराना ही पैटर्न रखा है, जब नया सिलेबस आ जाएगा तो उस पैटर्न को चेंज कर दिया जाएगा और अभी तो ऐसा कुछ हो नहीं रहा है, इसलिए हमने पुराना ही पैटर्न रखा है जो पिछली बार फॉलो किया था आरपीएससी ने। हम 130 क्वेश्चंस तो आपसे Political Science के पूछेंगे और 20 पूछेंगे साइकोलॉजी के। ये जो पेपर है ये मॉडरेट होगा, इसमें आपसे कथन कारण वाले, मिलान करने वाले, तथ्यात्मक, अवधारणात्मक समझ वाले समस्त प्रकार के क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे, जैसे आरपीएससी आपसे पूछती है। टेस्ट सीरीज ऑनलाइन स्टूडेंट्स के लिए भी है और टेस्ट सीरीज ऑफलाइन स्टूडेंट्स के लिए उपलब्ध रहेगी, जो कलाम अकेडमी के Political Science School Lecturer के डॉक्टर बेनीवाल वाले कोर्स से जुड़े हुए हैं उनके लिए उपलब्ध रहेगी। जो स्टूडेंट्स ने ऑफलाइन कोर्स ले रखा है, ने जिन्होंने ऑनलाइन केस को कोर्स ले रखा है, वो भी इस टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं। यानी जरूरी नहीं कि आप ऑनलाइन ऑफलाइन टेस्ट वो कोर्स लेके जुड़े, आप अकेली टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं।
टेस्ट सीरीज अगर आप ऑनलाइन देना चाहते हैं तो आप कलाम एकेडमी का ऐप है उसको डाउनलोड कर लें, और अगर आप ऑफलाइन देना चाह रहे हैं तो आपको ये जयपुर सेंटर पर उपलब्ध होगी। इन फ्यूचर जब भी सेंटर बढ़ाए जाएंगे और राजस्थान के कुछ और शहरों में अगर इनको शुरू किया गया तो आपको टाइम टू टाइम सूचित कर दिया जाएगा। अभी एक बार 1.0 का जो शुरुआती प्रोग्राम है वो सिर्फ एक बार ऑफलाइन जयपुर सेंटर के लिए उपलब्ध है। सबसे बड़ी बात है कि ये शेड्यूल बेस्ड होने के साथ साथ टास्क यानी मॉड्यूल बेस्ड और है, यानी आपके जो क्वेश्चंस आएंगे वो उन मॉड्यूल्स के में आएंगे। अब ये मॉड्यूल्स क्या है इनकी हम थोड़ी देर में फिर चर्चाएं कर लेते हैं, ये कैसे तैयार हुए हैं कैसे नहीं हुए हैं, ये सारी चर्चाएं हम करेंगे। अब हम चर्चा करें कि ये जो 27 पेपर्स आप देंगे, यानी आपका total school lecturer political science RPSC का जो सिलेबस है वो आप कहां से पढ़ने वाले हैं। इसके लिए मैंने आपके सिलेबस को 14 मॉड्यूल्स में बांट दिया है। तो 14 तो आपको ये मॉड्यूल्स पढ़ने हैं, चारों आपके इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी की बुक्स पढ़नी है। देखिए एनसीईआरटी बुक्स चेंज हो गई है, सिलेबस अगर चेंज हो गया, नई एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आ गया तो वो पढ़ लेना। अभी तो सिलेबस चूंकि पुराने वाला है तो पेपर्स भी पुराने वाली एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बनेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी की बुक्स थोड़ी चेंज हो गई और कुछ पुराने लेसन हटा दिए गए। पाश्चात्य राजनीतिक विचारक ओपी गाबा में से पढ़ने हैं आपको, इंडियन पॉलिटिकल थिंकर भारतीय राजनीतिक विचारक पुखराज जैन में से पढ़ने हैं आपको, राजनीतिक सिद्धांतों की रूपरेखा ओपी गाबा में से पढ़नी है आपको, तुलनात्मक राजनीति और राजनीतिक संस्थाएं हैं ये सीबी गेना की है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति बीएल फड़िया की है, भारतीय संविधान bare act central of publication का है, और आपको ओल्ड पेपर्स पढ़ने हैं विभिन्न पीएससी के जो आए हैं या फिर एनटीए नेट के जो जेआरएफ के जो पेपर्स हैं वो आपको स्टडी करने हैं। अब इसमें एक राजनीतिक सिद्धांतों की एक पुस्तक छूट रही है, वो है आचार्य जी वाली, राजीव भार्गव और आचार्य जी की, वो पुस्तक अभी छूट रही है। अब क्या ये सारे आपको पढ़ना जरूरी है क्या? देखिए ये आपकी क्षमताओं के ऊपर निर्भर है। हम तो चाहते हैं कि ये इन सबका आप अध्ययन करें ताकि आपका जो सिलेक्शन है वो निश्चित हो सके, लेकिन खैर सबकी अलग अलग क्षमताएं होती है। फिर भी हमने तुलनात्मक राजनीति और राजनीतिक संस्थाएं सीबी गेना और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति बीएल फड़िया को ऑप्शनल रखा है। ये आपकी क्षमताओं पे निर्भर है कि आप इनको पढ़ो या नहीं पढ़ो, लेकिन बाकी तो आपको पढ़ना होगा, आपका पेपर इन सब में से आएगा। ये मैंने आपको जो विशेषताएं बताई। अब आ गया कि ये जो 14 मॉड्यूल्स हैं, कि पूरे सिलेबस को हमने 14 मॉड्यूल्स में बांट दिया, ये आपको अवेलेबल कैसे होंगे? देखिए मैं आपको पहले तो बता दूं कि ये जो पूरा सिलेबस है वो 14 मॉड्यूल में है।
इन मॉड्यूल्स के साथ साथ जैसे ये, ये पहला मॉड्यूल है, मॉड्यूल फर्स्ट है ये, इसमें दो ही थिंकर्स है, प्लेटो और अरस्तु। ये लगभग पिचहत्तर अस्सी पेज का है। ये इसलिए इतने पेज का इसलिए है क्योंकि एक तो इसमें मैटर तरतीब से दिया हुआ है, पूरा डायग्राम बना के अच्छी तरह से समझाया हुआ है। दूसरा कि इसमें हर एक टॉपिक के पीछे पहले वो एमसीक्यू डाले हुए हैं जो ओल्ड पेपर्स में आए हुए हैं विभिन्न पीएससीज के या एनटीए के एग्जाम्स में। फिर आपको प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे एमसीक्यू डाले हुए हैं, जैसे लगभग प्लेटो के ऊपर सौ सवा सौ एमसीक्यूज हैं इसके अंदर, ऐसे ही अरस्तु में, ऐसे ही प्रत्येक टॉपिक के प्रत्येक मॉड्यूल में पहले टॉपिक आएगा, उसकी विस्तृत व्याख्या की गई है, उसको आपको डिस्क्रिप्टिव मैटर है, उसके बाद उसका ऑब्जेक्टिव मैटर है। यानी हर एक टॉपिक के आपको सौ सौ पचास पचास डेढ़ सौ डेढ़ सौ, कई टॉपिक तो ऐसे हैं जिनमें दो सौ के आसपास एमसीक्यूज हैं। तो पहले पूरा मैटर और उसके बाद आपके एमसीक्यूज, हर एक मॉड्यूल में ऐसा ही है और हर एक मॉड्यूल को उसके ऊपर लिखा हुआ है कि इस मॉड्यूल में क्या है। मॉड्यूल सभी विद्यार्थियों के लिए ऐसे ये टोटल चौदह मॉड्यूल है जो आपको एक साथ मिलेंगे और ये पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग है। कल को सिलेबस चेंज होता है तो जो मैटर नया जुड़ेगा वो आपको ऑनलाइन उपलब्ध करवा दिया जाएगा, ऑफलाइन जो आएंगे उनको ऑफलाइन उपलब्ध करवा दिया जाएगा। लेकिन जो मॉड्यूल्स हैं वो चाहे विद्यार्थी ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, यानी जो टेस्ट सीरीज को चाहे ऑनलाइन ले चाहे ऑफलाइन ले, और जो टेस्ट सीरीज नहीं लेना चाहते हैं और वो भी मॉड्यूल लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। यानी मॉड्यूल प्रत्येक विद्यार्थी के लिए अवेलेबल है। लेकिन ये अवेलेबल है कहाँ? ये आपको अवेलेबल है सिर्फ कलाम अकेडमी की वेबसाइट के ऊपर। ये सिर्फ यही ऑर्डर हो सकते हैं और वेबसाइट है www.kalam.academy। आप इस वेबसाइट पे जाके और इनके लिए ऑर्डर कर सकते हैं। अब थोड़ा सा मैं एग्जांपल समझाऊं, अगर कोई ऑफलाइन स्टूडेंट है जो ऑफलाइन टेस्ट सीरीज देना चाहता है और उसको चाहिए चौदह के चौदह मॉड्यूल, क्योंकि ये टेस्ट सीरीज मॉड्यूल बेस्ड है, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं करना चाहते तो भी स्टडी मटेरियल तो ले ही सकते हैं, चौदह मॉड्यूल ले सकते हैं। अब आप इसको न तो एकेडमी मिलते हैं ये ऑफलाइन, न ये मार्केट में, बल्कि इसके लिए आपको वेबसाइट पे जाके ही ऑर्डर करना पड़ेगा। यानी ये सिर्फ आपको कलाम अकेडमी की वेबसाइट के ऊपर ही अवेलेबल है। अब मॉड्यूल्स को हम चूंकि अभी हम खुद एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं, क्योंकि इतने सारे मॉड्यूल्स को पहुंचाना, ये सारा करना, इसमें टाइम भी लगता है, तो हमने एक बार सिर्फ लिमिटेड स्टॉक ही निकाला है। अगला स्टॉक आने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो हमने ये रखा है कि पहले आओ और पहले पाओ।
तो हो सकता है कुछ को निराशा हाथ लगे, तो आप इसी हिसाब से आप इस एकेडमी पे जाके और अपना ऑर्डर दे सकते हैं। तो ये तो मैंने आपको ये बताया कि ये मॉड्यूल अवेलेबल कैसे होंगे। ये कलाम एकेडमी की वेबसाइट www.kalam.academy के ऊपर अवेलेबल है, यहाँ जाके आप इनका ऑर्डर कर सकते हैं। अब ये मॉड्यूल है कैसे, देखिए चौदह के चौदह बुकलेट्स कह दो आप, इनको मॉड्यूल कह दो, तो कलाम एकेडमी की वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है। ये इस प्रकार के हैं, आप इनको जैसे जूम करेंगे तो हो सकता है और आपको सुंदर दिखाई दे। ये चौदह मॉड्यूल्स हैं और ये एक मॉड्यूल्स का पीछे का पार्ट है। चौदह मॉड्यूल वन टू थ्री फोर ऐसे करके, और ये चौदह है और ये हर एक टॉपिक वाइज है। पहले ये जैसे ये तीन मॉड्यूल है, एक दो और तीन, ये थिंकर्स का है, वेस्टर्न थिंकर्स का। पहले में दो थिंकर है, दूसरे में चार थिंकर है, मैकियावेली, होब्स, लॉक और रूसो। फिर मॉड्यूल नंबर तीन में तीन थिंकर है, जर्मी बेंथम, मिल और कार्ल मार्क्स। और इनका हर एक का फिर उसी टॉपिक के पीछे एमसीक्यूज है जो ओल्ड पेपर्स में आए हैं और जो आपकी प्रैक्टिस के लिए महत्वपूर्ण है। फिर है आपके भारतीय राजनीतिक चिंतक का एक मॉड्यूल है। उसके बाद आपके जो राजनीतिक सिद्धांत और अवधारणाएं हैं इनके दो मॉड्यूल हैं। तुलनात्मक राजनीति के तीन मॉड्यूल हैं, कंपेरेटिव यानी कंपैरेटिव के तीन मॉड्यूल है, अंतरराष्ट्रीय राजनीति के दो मॉड्यूल है दस और ग्यारह, उसके बाद बारह, तेरह और चौदह, ये तीन मॉड्यूल्स हैं जो आपके इंडियन पॉलिटी के हैं। तो ऐसे करके और पांच सब्जेक्ट्स को चौदह मॉड्यूल के माध्यम से उपलब्ध कराया गया है। ये सारा स्टडी मटेरियल आपको एक साथ ऑर्डर करना होगा और आपको एक साथ आपके घर पहुंचेगा बाई डाक। आप चाहे भारत के किसी भी कोने में, अगर आप तक भारतीय डाक पहुंचती है या जो अन्य प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से आपके पास डाक पहुंचती है, तो आप सबको ये अवेलेबल होंगे। आप जो वेबसाइट पे जाएंगे वहां से आपसे आपका एड्रेस मांगा जाएगा, उस एड्रेस पे जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं और उस सॉरी उस पे आप जाके ऑर्डर कर दें और उस एड्रेस के ऊपर आपका पूरा स्टडी मटेरियल पहुंच जाएगा। चाहे आप गांव के हैं, शहर के हैं, जहां डाक जाती है वहां ही स्टडी मटेरियल जाएगा आपका। नेक्स्ट हम चर्चा करें कि ये जो पूरा आ, अपनी सत्ताईस पेपर की जो टेस्ट सीरीज है किस प्रकार है। तो मैंने कहा कि इसमें बीस तो माइनर टेस्ट है और हर एक चार पेपर के बाद एक मेजर टेस्ट होगा जो उस चारों के सिलेबस को मिलाता हुआ होगा। जैसे आपका पहला माइनर टेस्ट है ये इकतीस मार्च दो हजार चौबीस को है, या इकतीस मार्च को आपका पहला पेपर है होली के बाद। फिर माइनर टेस्ट दो है, फिर माइनर टेस्ट तीन है, फिर माइनर टेस्ट चार है। ये चार संडे के होने के बाद जो नेक्स्ट पांचवा संडे आएगा उसमें आपका मेजर टेस्ट होगा अट्ठाईस अप्रैल को दो हज़ार चौबीस को। ये इन चारों में आपने जो पढ़ा है वो इसमें रिवाइज हो जाएगा। तो इसका मतलब आपका पीछे का वो तो रिवाइज करेंगे, क्यों ज्ञान देखिए रिवाइज ही है, इस हिसाब से ये पूरा शेड्यूल बनाया गया है ताकि आपका पूरा सिलेबस दो बार हो जाए, और दो बार नहीं आपका पूरा सिलेबस तीन बार हो जाए, इस हिसाब से बनाया गया है।
मेजर, पहले माइनर, फिर मेजर और फिर फुल टेस्ट, इस हिसाब से तीन बार आपका सिलेबस होता है। लगभग लगभग छह महीने का ये टाइम पीरियड है। उसके बाद जैसे हर एक चार, पांच, छह, सात और आठ, ये चार माइनर होंगे, फिर एक मेजर होगा। पूरा प्रोग्राम इसी हिसाब से बनाया गया है। फिर ये चार माइनर एक मेजर, चार माइनर एक मेजर। अंत में जो रखा गया है वो है दो फुल टेस्ट, यानी पूरे सिलेबस के टेस्ट, ये ऑल सिलेबस के होंगे। और अंतिम टेस्ट होगा वो होगा आपको उनतीस सितंबर को, यानी लगभग लगभग छह महीने में आपका पूरा सिलेबस विभिन्न बुक्स में से और मॉड्यूल में से, ओल्ड पेपर्स में से तीन बार हो जाएगा। अब आपको, अगर आप ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं तो आपको मॉड्यूल मिल जाएंगे, बुक्स आपको परचेज करनी पड़ेगी। अब बच गया ओल्ड पेपर्स, तो ऑनलाइन स्टूडेंट्स को जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लेंगे उन स्टूडेंट्स को ये जो ओल्ड पेपर्स है विभिन्न पीएससी के, एनटीए के, वो आपको स्टडी मटेरियल में, यानी ऑनलाइन स्टडी मटेरियल एक आपको आएगा, उसमें आपको उपलब्ध करवा दिए जाएंगे, यानी उसी आपको ऐप के ऊपर ही ऑनलाइन उपलब्ध हो जाएंगे आपको, इनके आप हार्ड कॉपी निकाल लेना। तो ऐसे करके आपको जो ओल्ड पेपर्स हैं वो भी अवेलेबल हो जाएंगे। हर एक टेस्ट सीरीज जैसे कैसे बनती है, जैसे आपको जो माफी चाहूंगा, जो पहला पेपर होगा वो होगा इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस को, माइनर टेस्ट zero point one, sorry पहला जो माइनर टेस्ट पहला होगा उसमें क्या क्या होगा, एनसीईआरटी इलेवेंथ, इसमें से जो भारत का संविधान वाली बुक है उसका अध्याय एक, नौ और दस पढ़ेंगे आप एक हफ्ते में, यानी पहले हफ्ते में। राजनीतिक सिद्धांत का अध्याय एक करेंगे एनसीईआरटी इलेवेंथ में से। फिर राजनीतिक सिद्धांत में से क्या पढ़ेंगे, राजनीतिक सिद्धांत में अर्थ, प्रकृति, उपयोगिता, व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद, उत्थान और पतन, ये कहां से पढ़ेंगे, ओपी गाबा, ये अध्याय के नाम लिखे हुए। राजीव भार्गव के अध्याय एक, दो, पंद्रह, सोलह। मॉड्यूल नंबर पांच राजनीतिक सिद्धांत, अर्थ, प्रकृति, उपयोगिता, ये पढ़ेंगे मॉड्यूल पांच में से। पाश्चात्य विचारक प्लेटो पढ़ना है ओपी गाबा में से, मॉड्यूल में से, ऐसे करके। और ये आपका उसके बाद बेर एक्ट में से आप क्या पढ़ के आएंगे, संघ और उसका राज्य क्षेत्र, ये कहां से पढ़ेंगे, मॉड्यूल में से, बेर एक्ट में से, ये सारी चीजें आप पढ़ के आएंगे। मॉड्यूल तेरह में से आप संविधान सभा उद्देश्य का प्रस्तावना, ये सारे पढ़ के आएंगे। दो ओल्ड पेपर्स पढ़ेंगे आप, RPSC school lecturer exam political science दो हज़ार तेरह का और नेट दो हज़ार अठारह का, ताकि ओल्ड पेपर्स में जो क्वेश्चन आते हैं वो भी आप सोल्व करना सीख जाएं। फिर मनोविज्ञान में से आप क्या पढ़ के आएंगे, मनोविज्ञान के ओल्ड पेपर्स कौन से पढ़ के आएंगे, ये आपके पूरे एक हफ्ते का प्रोग्राम है। अगर आप इस प्रोग्राम को फॉलो कर लेते हैं और आप ईमानदारी से इस प्रोग्राम को फॉलो करते हैं तो आपकी सफलता को कोई रोक नहीं सकता। अब ये सारा जो प्रोग्राम है इसको 27 भागों में बांट रखा है हमने, 6 महीने और 27 भाग। अब ये अवेलेबल कहाँ होगा, तो इसकी एक पूरी बुकलेट है। ये बुकलेट आपको कलाम एकेडमी सीकर, उसका जो टेलीग्राम चैनल है उस पर अवेलेबल हो जाएगी थोड़ी देर में, या रात लेट नाइट तक, या कल सुबह तक, या आप मेरा जो टेलीग्राम चैनल है political science with doctor Beniwal, उस पर अवेलेबल हो जाएगी। इसका पूरा जो शेड्यूल है अगले 6 महीने का, वो आपको अगले 2-3 घंटे या सुबह तक आपको अवेलेबल हो जाएगा और आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। तो आप कलाम एकेडमी से जुड़ के और आप अपनी सफलताओं को सुनिश्चित कर सकते हैं इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से। अब दोस्तों आपका एक क्वेश्चन और है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास भी कॉल आते हैं, अकेडमी में भी कॉल आते हैं कि नेक्स्ट जो ऑफलाइन क्लासेस वो कब शुरू होगा, जो नेक्स्ट बैच है वो कब शुरू होगा। तो नेक्स्ट बैच तो पीछे वाला बैच तो चूंकि हमने वो फुल हो गया था तो हमने बंद कर दिया था, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स उस टाइम वंचित रह गए थे। तो हमने ये सोचा है कि जो नेक्स्ट बैच है वो 15 अप्रैल के आसपास हम अनाउंस कर देंगे। तो आप पैनिक नहीं हो, आप धैर्य बनाए रखें। 15 अप्रैल से पहले पहले आपको सूचना मिल जाएगी, या तो आपको यूट्यूब के ऊपर, या फिर जो आपका टेलीग्राम चैनल है अकेडमी का और मेरा वहाँ, या फिर किसी और माध्यम से आपको सूचनाएं मिल जाएगी। तो ये मैंने आपसे चर्चा की नेक्स्ट ऑफलाइन टेस्ट की। ऑनलाइन है वो कलाम एकेडमी ऐप के ऊपर पूरा उपलब्ध है ही, बिल्कुल लेटेस्ट है, बिल्कुल नया रिकॉर्ड किया हुआ है पूरा मैटर, और बदलते पैटर्न के अनुसार रिकॉर्ड किया गया है। पूरा जो स्टडी मटेरियल है उसको दोबारा कंस्ट्रक्ट किया गया है, दोबारा निर्मित किया गया है, उसके पूरे की रचना पुनः की गई है और बहुत कुछ उसमें जोड़ दिया गया है। जो अगर आप कंपैरिजन करेंगे पुराने नोट्स और नए मॉड्यूल्स की तो आपको दिन रात का अंतर नजर आएगा। उनको और ज्यादा सिंपल कर दिया गया है, और ज्यादा गहरा कर दिया गया है, और ज्यादा विस्तृत कर दिया गया है, और साथ में उनके एमसीक्यूज भी और जोड़ दिए गए। तो आपके लिए सारी चीजें पहले से बहुत ज्यादा बेहतर कर दी गई है। तो आप कलाम एकेडमी से जुड़ के इन सब का फायदा उठा सकते हैं। अब आपने कईयों ने बहुत सारे क्वेश्चंस मुझसे पूछे हैं, तो जो प्रासंगिक क्वेश्चंस होंगे, रिलेवेंट होंगे, उन सबके मैं आपको जवाब दूंगा। देखिए मेरे, मैं पूरे साइड में होना पड़ेगा मुझे। विमल बिश्नोई ने ये पूछा है कि अगर मैं जीरो से शुरू करूं तो क्या हो जाएगा क्या? दोस्त अभी तो देखिए कोई अधिकांश जीरो से शुरू करते हैं, मैंने खुद ने जीरो से शुरू किया था। हाँ मैं ये कह दूं कि वैकेंसीज कब तक आ रही है। देखिए मुझे ये लग रहा है कि अभी 5-7 दिन में आचार संहिता लगने वाली है, तो मुझे नहीं लग रहा अगले पाँच सात दिन में स्कूल लेक्चर की वैकेंसी आने वाली है। अगर इतनी जल्दी आ भी गई तो आप तैयारी नहीं कर पाओगे। तो आप उम्मीद करें कि इन चुनावों के बाद में कभी भी वैकेंसी आ सकती है, तो आप अपनी तैयारी को उसी हिसाब से जारी रखें और अगले आप इस हिसाब से तैयारी रखें कि आप फर्स्ट पेपर और जो सेकंड पेपर है अगले सात आठ महीने में तैयार हो जाए। आप उस हिसाब से अपनी तैयारी को आज से ही शुरुआत कर दें। आप जीरो से शुरुआत करते हैं तो सात आठ महीने में Political Science आप इस टेस्ट सीरीज से जुड़ के तीन बार कर लेंगे और तीन बार आप अगर कर लेते हैं तो आपकी अधिकांश चीजें क्लियर हो जाती है, बशर्ते कि आप चीजों को ईमानदारी से करें। हाँ, आपने पूछा है एक ने कि ये जो ये टेस्ट सीरीज होगी इसका मटेरियल कहाँ है? इसका मटेरियल इन मॉड्यूल्स में है, जिनको आप टेस्ट, टेक्स्ट बुक बोल दो, मॉड्यूल्स बोल दो या टास्क बेस्ड बुकलेट बोल दो आप, ये इन्हीं में है। ये एक ये आप कह रहे हैं कि आज संस्कृत एजुकेशन का सिलेबस आया है स्कूल लेक्चर का, और उसमें जो साइकोलॉजी है उसको पेपर सेकंड में रखा है। खैर हमने भी इसी हिसाब से जो किया है पूरी टेस्ट सीरीज को अभी, क्योंकि अभी आएगा नहीं स्कूल लेक्चर का, तो हमने एक बार साइकोलॉजी को पेपर सेकंड के साथ ही रखा है। अच्छा, कई दोस्तों की ये क्वेरीज है कि ये इसको बाड़मेर सेंटर पे, सूरतगढ़ सेंटर के ऊपर, सीकर सेंटर के ऊपर, झुंझुनू, इन जगहों पे शुरू किया जाए। तो दोस्तों एक बार इस संदर्भ में मैनेजमेंट ने कोई निर्णय लिया नहीं है, तो मैं मैनेजमेंट तक आपकी भावनाएं पहुंचा दूंगा। ऐसी जो भी इच्छा होगी वो उसके अकॉर्डिंग शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि ये शायद इनके ये दिमाग में ये आइडियाज तो हैं मैनेजमेंट के दिमाग में, ये टेस्ट सीरीज को थोड़ा स्प्रेड करके और राजस्थान के अन्य सेंटर्स में इसको शुरू किया जाए। ऑफलाइन बैच का पूछा है, पंद्रह अप्रैल के बाद शुरू होंगे। जो मॉड्यूल के पीवाईक्यूज हैं यानी एमसीक्यूज हैं वो ऑनलाइन कैसे मिलेंगे? ऑनलाइन वैसे नहीं मिलेंगे, मॉड्यूल के अंदर ही हैं। पहले आपको जैसे अरस्तु आ गया या प्लेटो आ गया, फिर उसी के पीछे उसके एमसीक्यूज आ गए। ये उस बुकलेट के अंदर ही है, जो चौदह बुकलेट आपको बाई डाक मिलेगी उसी के अंदर आपके एमसीक्यूज भी हैं सारे के सारे। नोट्स और मॉड्यूल्स में अंतर है क्या? थोड़े सुधरे हुए हैं मॉड्यूल्स, थोड़े ज्यादा सुधरे हुए हैं।
हाँ, ये पूछा है कि कल को सिलेबस चेंज हो गया तो, अगर सिलेबस चेंज हो गया तो भी आपको जितने नए टॉपिक्स जुड़े हैं वो आपको ऑनलाइन अवेलेबल करवा दिए जाएंगे, उनका स्टडी मटेरियल और उनके क्वेश्चंस वो आपको ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएंगे। हाँ, एक क्वेश्चन ये पूछा गया है कि क्या पेपर्स की पीडीएफ मिलेगी क्या? देखिए, पेपर आपको शुरुआती दौर में जो पेपर्स मिलेंगे वो एक बार ऑनलाइन वालों को ऑनलाइन, ऑफलाइन को ऑफलाइन मिलेंगे। और एक बार मैं मैनेजमेंट से पूछ लूंगा कि आपको पीडीएफ वो कितने दिन बाद उपलब्ध करवाएंगे, करवाएंगे भी या नहीं करवाएंगे। ये सूचनाएं आपको टेलीग्राम चैनल्स पे मिल जाएगी, या तो अकेडमी के टेलीग्राम चैनल के ऊपर या फिर मेरा जो टेलीग्राम चैनल उस पर ये सूचनाएं मैं आपको कल या परसों तक अवेलेबल करवा दूंगा कि इनकी पीडीएफ भी मिलेगी या नहीं मिलेगी। हालांकि पीछे तो हमने इसकी पीडीएफ देते आए हैं, तो आप निन्यानवे प्रतिशत तो यही मानिए कि आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी, लेकिन ये थोड़ी सी लेट मिलेगी आपको। लेट का तात्पर्य है कि चार पांच टेस्ट हो जाते हैं, उसके बाद हम पहले टेस्ट की पीडीएफ डालते हैं। हाँ, किसी ने पूछा है कि स्कूल लेक्चर्स के लिए आपकी कोई बुक आती है कि नहीं? स्कूल लेक्चर की नहीं आती, मेरी तीन बुक्स आती हैं, वो हर कंपटीशन में काम आती है, चाहे आप कॉलेज लेक्चर असिस्टेंट प्रोफेसर दें किसी भी राज्य का, या फिर आप यूजीसी नेट जेआरएफ दें और या किसी भी स्कूल लेक्चर का एग्जाम दें। वो तीन बुक्स आती हैं, एक पाश्चात्य राजनीतिक विचार का आती है कलाम अकेडमी पब्लिकेशन से, कलाम के पब्लिकेशन से, कलाम पब्लिकेशन से मेरी एक भारतीय राजनीतिक विचारकों की एक अलग पुस्तक आती है, और एक लोक प्रशासन और भारत में लोक नीति, ये पुस्तक आती है। तीन पुस्तकें हैं कलाम ऐप से, ये कलाम पब्लिकेशन से आती है, ये हर जगह ही काम आती है। मॉड्यूल है ये स्कूल लेक्चर के लिए तैयार किए गए हैं स्पेशल। चलो ठीक है दोस्त, आपके जो अधिकांश क्वेश्चन क्वेरीज थी उनके मैंने जवाब दे दिए हैं, और इन फ्यूचर आपके जो भी क्वेश्चन क्वेरीज होंगे आप मुझ तक पहुंचाते रहें, मैं आपको उनको जवाब देता रहूंगा। आप जहां भी हैं आप स्वस्थ रहें, आप मस्त रहें, लेकिन अपने ध्येय को नहीं भूलें। आप लगातार आप पढ़ते रहें, मनन करते रहें, चिंतन करते रहें। समय सकारात्मक है आप सबके लिए, और साल 2024 है, ये आपको अवश्य सफलता दिलाएगा उस फील्ड में जिसको आप दिल से चाहते हैं। तो धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, खूब सारा टाइम ले लिया आपका। गुड नाइट, शुभ रात्रि।